वैसे तो मुझे इन सब बातों से मतलब नहीं रखना चाहिए, लेकिन बात जहाँ पर एजुकेशन की आती है, बात जहाँ पर शिक्षा की आती है, तो उस समय थोड़ा सा बात करने की ज़रूरत पड़ती है। ये जो मैडम की तस्वीर आप देख रहे हैं, इस मैडम को आप भली प्रकार से पहचानते होंगे। नाम है ज्योति मौर्य। पिछले कुछ दिनों से कुछ दिनों से ये मैडम बहुत चर्चा में है और चर्चा में इस वजह से है क्योंकि देखिए 2010 में इनकी शादी हुई थी। कब हुई थी? 2010 में इनकी शादी हुई थी पति आलोक मौर्य से। इनका सपना था, उस समय ये कुछ नहीं थी, देख सकते हैं उस समय ये कुछ नहीं थी, इनका सपना था एसडीएम बनने का। इनके हस्बैंड आलोक मौर्य जो कि सफाई कर्मचारी थे, इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत करके घर पूरा संभाल करके इनको समय दिया, मेहनत करवाए, मैडम ने मेहनत किया पढ़ लिख करके और जो है पीसीएस बन गई। बोले तो आज के समय में ये एसडीएम है। और जब ये एसडीएम बन गई उसी समय इनका प्रेम प्रसंग किसी अन्य ऑफिसर से हो गया और आज के समय में मैडम ने क्या कर दिया है, इसके ऊपर यानी कि अपने पति, अपने हस्बैंड आलोक मौर्य के ऊपर बाकायदा एफआईआर भी दर्ज करवाया है और साथ ही साथ डाइवोर्स भी फाइल कर दिया है, जो कि इसके साथ बहुत बड़ा नाइंसाफ़ी है अगर मेरे देखे तो। ये बंदा सोचता था कि मैं हीरा ठाकुर बन जाऊं सूर्यवंशम के जैसे, लेकिन इसके साथ वो नहीं हुआ। ये भी सोचता था कि जब मैं अपनी पत्नी को पढ़ा दूंगा तो हमारी ज़िंदगी बहुत सही हो जाएगी। इसको नहीं पता था कि मेरी ज़िंदगी नर्क बनने वाली है अगर इसको मैंने पढ़ा दिया तो। मसला ये नहीं है कि इसने क्या इसके साथ किया, मसला ये है, और मैं उसी मुद्दे पर ज़्यादा बात करने वाला हूँ, मसला ये है कि अभी कुछ दिनों पहले का बात है, दो दिन ही पहले का बात है कि इलाहाबाद में तैयारी करने वाली 136 औरतों को उनके पतियों ने वापस बुला लिया है कि भाई अब तुम घर आ जाओ, तुमको वहाँ रह करके तैयारी करने की कोई ज़रूरत नहीं, पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये क्यों हुआ? केवल और केवल इस औरत की वजह से। इस औरत ने केवल इसका ही ज़िंदगी बर्बाद नहीं किया है, साथ साथ अपनी भी ज़िंदगी बर्बाद की है और इसके साथ साथ अन्य सैकड़ों कहें, सैकड़ों न कहें, हज़ारों कहें, हज़ारों महिलाओं की सपने पर इसने पानी फेर दिया है। अभी तो सैकड़े सैकड़ों रुझान देखने को ना मिल रहे हैं, 136। आगे आने वाले समय में आप या हम कोई भी नहीं चाहेगा कि हम अपनी बीबी को पढ़ाएं और अपने से ज़्यादा ओहदे पर उसको बिठाएं, क्योंकि इनकी इस मैडम की बात एक और न्यूज़ देखने को आया है कि एक कोई महिला थी, उनका पति पंडिता पंडिताई करके और उसको पढ़ाया और पढ़ा लिखा के पढ़ा लिखा करके एसआई बना दिया। और जब वो एसआई बन गई तब उन, उसने अपनी पत्नी से कहा कि अब तुम्हारी औकात नहीं है मुझे रखने की। बताइए, जिस व्यक्ति ने तुमको पढ़ा लिखा करके इतना बड़ा बनाया, तुम आज के समय में उसकी औकात देख रही हो। समस्या ये नहीं है कि इसने इसके साथ गलत किया, गलत किया तो गलत किया, ये तो मतलब हो गया एक बहुत बड़ी बात है, बहुत अपने आप में बोले तो बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है इसके साथ। लेकिन इसके साथ साथ अन्य जो महिलाएं हैं वर्तमान समय में जो तैयारी कर रही हैं उनके साथ भी नाइंसाफ़ी हुई।
जो आने वाले समय में जो हस्बैंड होंगे वो भी अपनी पतियों को नहीं पढ़ाएंगे, पत्नियों को नहीं पढ़ाएंगे, जो कि एक अलग ही प्रकार का नाइंसाफ़ी होगा। मतलब इसने अप-, अपने साथ साथ अपने पीछे हज़ारों औरतों की ज़िंदगी को बर्बाद कर दिया। मेरे विचार से इसको तो नौकरी मिलनी ही नहीं चाहिए, जहाँ पर ये रहे वहीं से इसको भगा देना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग समाज के लिए गंदे धब्बे हैं। मेरे विचार आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अपने विचार इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं थोड़ा कमेंट बता, बता दीजिए, ताकि हम भी जानें कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। बातों से अगर मेरी बातों से आपको थोड़ा सा ठेस पहुंचा हो तो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूं, लेकिन इतनी बात कहनी बहुत ज़रूरी थी। जय हिंद।